Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले बिरला सॉफ्ट के बारे में। तो बिरला सॉफ्ट में मैंने स्विंग ट्रेडिंग से प्रॉफिट किया है, तो वो कितना प्रॉफिट है वो सारी चीज़ें हम बात करेंगे। ये वीडियो आपको बहुत कुछ सिखाएगा। तो बिरला सॉफ्ट ऐसा शेयर है जिसने बहुत उतार चढ़ाव दिखाए हैं और इसके बारे में पूरी डिटेल में मैं वीडियो बनाने वाला हूँ, मेरी जर्नी बताने वाला हूँ इसमें, ठीक है। तो इसको मैंने कब बाई किया था, उसके बाद मैंने कब उसको सेल किया, कितना प्रॉफिट लिया, क्या है, सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ। और अभी इसका प्राइस देखो, साढ़े चार सौ का प्राइस अभी चल रहा है, ये दो सौ पंद्रह का लो था, लगभग ये डबल हो गया एक साल के अंदर। तो अच्छा खासा रिटर्न इसने एक साल में दिया है। और फाइव एटी फाइव लगभग ट्रिपल हो गया था, ट्रिपल से समझ लो थोड़ा सा नीचे आया है फ़िलहाल। और ये अभी इसमें नौ स्ट्रेंथ है, चार वीकनेसेस है, पाँच अपॉर्चुनिटी है और एक थ्रेट है। और बाकी सारी चीज़ें यहाँ पर अच्छी नज़र आ रही है। और इसका मार्केट कैपिटल है बारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटल है, बारह हज़ार छः सौ या बारह हज़ार सात सौ करोड़ का मार्केट कैपिटल। डिविडेंड देती है कंपनी, थोड़ा बहुत डिविडेंड दे देती है, लगभग एक परसेंट से कम ही डिविडेंड दे रही है। और इसका पी जो है वो twenty nine point five five का है, तो पी सेक्टर पी से थोड़ा सस्ता है, ठीक है। और बाकी सारी चीज़ें मैं आपको इसके चार्ट से बताऊंगा जो भी चार्ट में है। और ये शेयर किसके पास है ये भी मैं बताना चाहता हूँ। तो एक बड़े इन्वेस्टर है आशीष कचोलिया, ठीक है। तो इनके पास ये स्टॉक है, ठीक है, बिरला सॉफ्ट। तो और उन आशीष कचोलिया को अगर जानते नहीं है तो उनके बारे में यहाँ पर देखो, he co founded Hungama Digital with Rakesh Jhunjhunwala in 1999 and started building his own portfolio from 2003। तो 2003 से ये Share Market में है और ये इसी फील्ड में है, तो शेयर होल्डिंग फील्ड। और Ashish Kacholia publicly hold 34 stock है उनके और उसका नेटवर्थ है 1908 करोड़ का। तो ये जब का कभी का न्यूज़ है वो टाइम का ये portfolio का portfolio की नेटवर्थ बताई हुई है। तो ये बड़े इन्वेस्टर है, इनके पास भी ये होल्डिंग था। और पहले ऑलरेडी मैं ये सारी चीज़ें रिसर्च करता ही था कौन क्या होल्ड करता है, लेकिन सभी के स्टॉक में ऑलरेडी मैं इतना नहीं करता क्योंकि उनके पास तो बहुत स्टेक होता है इसका, तो इसमें वो, वो अच्छा खासा प्रॉफिट कर लेते हैं। चलो वो टाइम पे मैं अभी मेरे जर्नी बताना चाहूँगा कि मैंने इसको कब लिया और उससे मुझे क्या बेनिफिट हुआ और कैसी नहीं रही। बहुत कुछ सीखने मिलेगा, वीडियो एंड तक देखो, कुछ स्किप मत करो क्योंकि इससे सीख मिलने वाली है और वो बहुत आपके काम आएगी। और फ़िलहाल यहाँ पर मैं बता देता हूँ मेरी एंट्री कहाँ है। तो मेरी एंट्री ये शेयर में हुई थी लगभग 2017 में, 19 मई 2017 में। तो यहाँ पर मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा, 19 मई से मैं इसको होल्ड कर रहा था 2017 से, ठीक है। तो 19 मई 2017 को मैं थोड़ा मार्क कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि उसने मुझे किस तरीके के रिटर्न दिए हैं, कितने परसेंटेज, ठीक है। तो 19 मई 2017 को मैं यहाँ पर डेट डाल देता हूँ 19, और बाई कितने का लिया वो भी मैं डाल देता हूँ। बाई किया मैंने इसको 127 पे, ठीक है। और डेट क्या था, 19 मई 17, 19 मई 17 लिया था और 127, तो 127 से मैं इसको होल्ड कर रहा हूँ, ठीक है। और मैं इसको मार्किंग करना चाहूँगा, मैं कब था तो वो चीज़ भी मैं मार्क करके रखना चाहूँगा कि बाइंग कहाँ पे थी मेरी। तो यहाँ पर सत्रह उन्नीस मई का यहाँ पर आसपास में यहाँ पर कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ही आसपास मैंने ये चीज़ बाई की थी, ठीक है। तो यहाँ पर बाई करने के बाद वो शेयर कितना दौड़ा देखो, इसने एक हाई बनाया और ये हाई है लगभग 314 का, 314.50 का। तो ये हाई यहाँ पर ये भी मार्क कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हाई बनाया इसने और, और यहाँ पर मैं इसका हाई 314 का लिख देता हूँ, ठीक है। तो जिससे आपको आइडिया आ जाएगा कैलकुलेशन के लिए। 314 का इसने हाई बनाया, जस्ट हाई लिख देता हूँ, ठीक है। और वो डेट भी डाल देता हूँ। तो 314 का हाई इसने बनाया था लगभग 3 सितंबर 18 में, 3 सितंबर 18। तो 3 सितंबर 18 में इसने हाई बनाया। तो इसका मतलब है कि मेरा ये प्रॉफिट ही कहलाया जाएगा, ठीक है। तो 3 सितंबर मतलब एक साल के अंदर ही, या एक या डेढ़ साल पकड़ लो, उसके अंदर ही मैं, मैं ये शेयर में प्रॉफिटेबल था। और लगभग ये प्रॉफिट कितना है ये भी मैं बता देता हूँ, ये 148% का प्रॉफिट है। आप अपने कैलसी पे प्लस कर देना 127 प्लस 148%, तो लगभग लगभग इसके बराबर आ जाएगा, ठीक, प्राइस आपका। तो 148% का एक डेढ़ साल में प्रॉफिट, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात थी। तो यहाँ पर मैं प्रॉफिट डाल देता हूँ, प्रॉफिट 148 परसेंटेज, ठीक है। तो 148 परसेंटेज का प्रॉफिट यहाँ पर नज़र आ रहा था ये, ठीक है। तो इतना ये ग्रो हुआ, बट उसके बाद क्या हुआ, अभी मैंने तो वो टाइम पे लिया जब था तब ये सोच के लिया था उसको कि इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है, तो मैंने लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड किया उसको, ठीक है। तो उसके बाद देखो शेयर कंटिन्यूसली गिर गिर के कहाँ आया, यहाँ पर आया, ठीक है। तो ये है इसका लो जहाँ पर ये गिर गया। तो इसका मैं लो आपको बताना चाहूँगा कि क्या लो आया इसका। तो लो इसका बन रहा है यहाँ पर लगभग, दिखा देता हूँ, तो 46 का लो हो गया लगभग, ये 2020 में 46 का लो हो गया। तो मतलब कंटिन्यू ये गिर रहा, वो टाइम से गिरते गया। रीज़न क्या थे क्या नहीं किसको क्या पता, क्योंकि मैं तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करता था और इस इस वजह से स्टॉक को ज़्यादा देखा नहीं करता था, ठीक है। तो बढ़ रहा है तो बढ़ने देता था, जो स्टॉक बढ़ रहे तो बढ़ने देता था, ठीक है। तो मोस्ट ऑफ जो जो मैंने लॉन्ग टर्म के लिए थे सभी ने मुझे प्रॉफिट में दिख रहे थे एक टाइम पे। फिर उसके बाद क्या हाल हुई, मैंने बहुत सारे वीडियो डाले हुए हैं, फिर उसमें से मैं कैसे निकला वो भी चीज़ें डाली हुई है। तो ये चीज़ यहाँ पर आपको देखने मिलेगी। तो क्या हो गया वो सारी चीज़ें हमको मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। तो देखो यहाँ पर 46.70 यानी लगभग 47 का आप यहाँ पर लो पकड़ के चल सकते हो। तो 314 से यहाँ पर 47 का लो हो गया, ठीक है। तो 47 का लो यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, ठीक है। 47 का लो हो गया। और डेट कौन सा है ये, ये भी मैं बता देता हूँ। जब ये लो बनाया इसने लगभग 23 मार्च, तो 23 मार्च को मोस्ट ऑफ सभी शेयर्स ख़राब हो गए थे लॉकडाउन में। 23 मार्च 2020 में इसकी हालत हो गई थी 47। तो देखो 314 का शेयर वो 47 हो गया, ठीक है। तो और इस वजह से हर कोई पैनिक होगा, टेंशन में होगा कि यार इतना, मतलब वो टाइम पे तो मैंने बाई नहीं किया, चलो मैंने 127 पे किया, ठीक है। लेकिन 314 से कोई शेयर गिरता है तो ये भी दिन देखने मिलते हैं, लेकिन मेरा 127 से गिरा। तो 127 से कितना हुआ ये मैं बता देता हूँ आपको कि 127 से मेरा लो कितना हुआ और हाई से कितना ये लो हुआ, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में दिखा देता हूँ और उसके बाद इसने किस तरीके का परफॉर्म किया तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर पहले कैलकुलेट करेंगे हाई से कितना गिरा, ठीक है, फिर उसके बाद मेरे प्राइस से कितना गिरा ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो दोस्तों देखो ये जो हाई है उधर से ये जो प्राइस आया है तो ये लगभग लगभग 85% शेयर गिरा है।
अगर किसी ने 314 पे एंट्री किया होता वो 85% लॉस में होता। तो यहाँ पर आप कैलकुलेट कर लेना, ठीक है, आपकी कैलसी में कर लेना, 314 माइनस एटी फाइव परसेंट कर लो तो ये प्राइस आपको मिलेगा। तो 85% का कोई शेयर लॉस दे रहा है तो यहाँ पर मैं 85% लॉस लिख देता हूँ, ठीक है। तो 85% का लॉस ये शेयर ने दे दिया लगभग जो भी इन्वेस्टेड रहेगा। लेकिन मैं इन्वेस्टेड कहाँ था वहाँ से मैं बताऊँगा मैंने कितने लॉस से कवर हुआ ये, लेकिन मेरा प्रॉफिट ही हो गया था, लेकिन यहाँ से फिर से 85% का लॉस यहाँ पर नज़र आ गया, ठीक है। तो लेकिन मेरा एक्चुअल लॉस कितना था तो वो मैं बता देता हूँ आपको, ताकि आपको वो भी क्लियरली समझ में आए। तो यहाँ पर देखो मैंने कैलकुलेट किया है तो ये 127 से लगभग 63% मेरे प्राइस से गिरा था। तो ये जो प्राइस है इसको मैं मार्क कर लेता हूँ, या यहाँ पर लिख भी देता हूँ कि ये 63% का लॉस है, ठीक है। तो पहले मार्क कर देता हूँ ताकि आपको ये समझ में आ जाए। तो ये 63% का ये मेरा लॉस है। तो यहाँ से ये जो यहाँ पर जो प्राइस आया है वो लगभग 63% का है। तो 63% का यहाँ पर मैं डाल देता हूँ कि ये मेरा लॉस 63% का है 127 से ये जो गिरा है प्राइस, आप खुद भी कैलकुलेट करके देख लेना कि ये 63% का लॉस है, ठीक है। तो ये लगभग 63% का लॉस मुझे ये शेयर में हुआ। तो इतना ज़बरदस्त ये मेरे लिए बहुत बड़ा ये था कि यार एक शेयर इतना हाई गया और वहाँ से इतना गिरा और मेरा इसमें दिखने लगा कि इतना मेरा लॉस है। तो फिर मैंने वो टाइम पे क्या किया, मोस्ट ऑफ क्या कि यहाँ से मुझे लॉस दिखना चालू हुआ था 2018 के बाद ही। तो ऐसा नहीं कि जस्ट मैंने डायरेक्ट यहाँ पे देखा। तो मैंने कब कब एंट्री की, कैसे मैंने उसको रिकवर किया, क्या किया। तो देखो एक मल्टी बैगर रिटर्न देने वाला शेयर भी गिर सकता है। ये बिरला सॉफ्ट है, सॉफ्टवेयर कंपनी, आईटी कंपनी है, ये याद रखना, दिमाग में रखना। हर कोई ओवर कॉन्फिडेंस होता है कि हर किसी को लगता है कि वो उसको सब कुछ आता है, सब कुछ पता है, ऐसा नहीं होता। चाहिए किसी के भी पास की हो जाए तो क्या करना चाहिए। कोई भी कितना भी शेयर अच्छा हो, कितना भी बुरा हो, उसके कभी अच्छे शेयर के बुरे दिन आ जाते, बुरे के अच्छे दिन आ जाते, तो कुछ भी हो सकता है। तो ये मार्केट है, तो मार्केट को इतना इजीली मत लो, लाइटली मत लो। यहाँ पर ये सीखने मिलेगा आपको, ठीक है। तो 127 का शेयर यहाँ पर गया, फिर उसके बाद मैंने कब कब एंट्री की तो मैं बता देता हूँ। एक बार 67 के भाव पे किया, तो 67 9 दिसंबर को मैंने एक बार एंट्री किया।
9 दिसंबर 2019 में। तो 9 दिसंबर 2019 को मैंने एक बार थोड़े और शेयर ले लिए और वो भाव था 67 का। तो 67 9 दिसंबर 2019, मतलब लगभग यहाँ पर गिरने के बाद, ठीक है, तो इतना गिरने के बाद तो मुझे लगा कि अभी लेना चाहिए ये 9 दिसंबर, और यहाँ पर था 67 का भाव। तो देखो इतना ज़मीन पे आने के बाद मुझे लगा कि नहीं अभी इसमें हारना नहीं है, डरना नहीं है, इसको लेना है शेयर्स को। तो लिए मैंने और शेयर्स लिए, ठीक है। तो 67 के भाव से लेते गया, जितना चाहिए उतना लिया। फिर उसके बाद भी दिसंबर में बहुत लिए शेयर्स। फिर उसके बाद मैंने क्या किया, पूरा दिसंबर में ही उसको ले लिया। उसके बाद मुझे प्रॉफिट नज़र आया। फिर मैंने इसको 11 फरवरी 2020 को बेच दिया। देखो इसमें दो बार मैंने ये किया है। तो 11 फरवरी 2020, लगभग 11 फरवरी 2020 को मैंने बेच दिया है। यहाँ पर फरवरी है, ठीक है। तो 11 फरवरी 2020 को मैंने इसको बेच दिया था और वो भाव था लगभग 89 का, ठीक है। तो मैं उसका एवरेज प्राइस मेरा क्या हो गया था और मुझे प्रॉफिट कितना हो गया था ये भी मैं बताऊंगा, ठीक है। तो लगभग देख लो यहाँ पर मैंने दो बार ट्रेड कर चुका हूँ ये लाइफ में, और यहाँ पर क्या हुआ ये भी देख लो, ठीक है। तो लगभग मैंने इसको 11 फरवरी 2020 में लगभग 90 के भाव पे बेच दिया था, इसको 90 में बेच दिया था। तो यहाँ पर 90 का भाव आ गया था। तो देखो 47 से डायरेक्ट 90 हुआ था, मतलब ये तो डबल ही हो, हो जाता है शेयर, ठीक है। तो 90 हो गया था, लेकिन मेरा एवरेज प्राइस क्या हुआ, क्योंकि मेरी तो 127 की बाइंग थी। फिर बाद में 64 67 के भाव पे मैंने इसको लेना चालू किया यहाँ पर दिसंबर के टाइम पे, ठीक है। तो फिर उसके बाद इसका जो एवरेज प्राइस हुआ ये मैं बता देता हूँ कि मेरा एक बार एवरेज प्राइस कितना हुआ और मैंने इसको 90 में बेचा। तो यहाँ पर मैं 90 का एक मार्कआउट कर देता हूँ, ठीक है। तो लगभग 11 फरवरी को 90 का भाव मैं यहाँ पर डाल देता हूँ, ठीक है। तो जिससे आपको आइडिया आ जाएगा। और ये 11 सोल्ड किया मैंने इसको 90 में, ठीक है, सोल्ड एट 90 ग्यारह फरवरी, ठीक है, ग्यारह फरवरी बीस को, ठीक है, ग्यारह फरवरी 2020 को मैंने इसको सोल्ड कर दिया। तो लगभग लगभग फिर प्राइस भाव क्या हुआ उसके बाद, ये देख लो, यहाँ पर मैं मार्किंग कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने बेच दिया ये ये टाइम पे फेब्रुआरी में, यहाँ पर भी डेट लिखा हुआ है। तो यहाँ से फिर वो शेयर फिर से गिरा था। चलो मैंने इसको तो ले लिया और यहाँ पर मेरा परसेंटेज कितना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे एवरेज प्राइस क्या हो गई थी। तो दोस्तों ये जो मेरा प्रॉफिट निकला ये लगभग लगभग सेवेंटी टू मेरा ये एवरेज प्राइस आ गया था। ये 127 का जो प्राइस था मेरा इन्वेस्टमेंट का वो डायरेक्ट 72 पे आ गया था और उसके बाद मैंने 90 पे बेचा, लगभग लगभग 25% का मैंने प्रॉफिट लिया। तो ये मेरा 25% का प्रॉफिट है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक मैंने जस्ट उसका एवरेज प्राइस में, स्टार्टिंग का एवरेज प्राइस में बताना चाहूँगा और यहाँ पर मार्किंग करना चाहूँगा क्योंकि ये मेरे रिकॉर्ड के लिए भी रखना है मुझे, ठीक है, और ये आपके लर्निंग के लिए भी है। तो यहाँ पर मैं बताऊँगा कि मेरा एवरेज जो प्राइस हो गया था, यहाँ पर मैं कहीं पर लिख देता हूँ। तो मेरा एवरेज प्राइस एवरेज प्राइस सेवेंटी टू हो गया था स्टार्टिंग में, ठीक है। तो सेवेंटी टू था और, और इसके बाद जो मेरा प्रॉफिट हुआ, ठीक है, तो मेरा यहाँ पर एवरेज प्राइस इसका सेवेंटी टू हुआ। उसके बाद जो शेयर बढ़ा नाइन्टी टू, नाइन्टी हो गया, मतलब लगभग मैंने ये पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट किया। तो ये मेरा पच्चीस परसेंट का प्रॉफिट है, ठीक है। तो पच्चीस परसेंट प्रॉफिट भी मैं स्टार्टिंग में इतना लिया, मतलब देखो डेढ़ सौ परसेंट, वन फोर्टी एट परसेंट का प्रॉफिट छोड़ के बाद में मुझे पच्चीस परसेंट लेना पड़ा क्योंकि शेयर इतना ज़बरदस्त गिरा था। तो ये प्रॉफिट मैं लिख देता हूँ, ठीक है। तो कोई बात नहीं, लेकिन प्रॉफिटेबल हूँ और प्रॉफिट किया मैंने। और कितने शेयर्स लेने पड़ते ये अगर आपको पता चलेगा ना कि एक बार शेयर गिर जाता है और आपको निकलना है तो आपकी हालत ये हो जाती है कि कैसे निकला जाए, क्योंकि इतना गिरा होता है कि आपका वो प्राइस आने में बहुत टाइम लगेगा। अभी 127 आने में कितना टाइम लगता ये किसी को नहीं पता था, ठीक है। कि अभी चलो ये देखो 90 हुआ, इसकी स्टोरी देख लो क्योंकि बड़ा अलग ही है इसमें, ठीक है। इसके बाद भी मैंने क्या सोचा, चलो इसको शेयर अच्छा है, कंपनी अच्छी है, अभी भाग रहा है तो मैंने बेच दिया। लेकिन बेचने के बाद फिर से ख्याल आया कि चलो मैंने 11 फरवरी को बेचा, फिर मैंने 12 को सोच लिया यार और भी बढ़ रहा है ये, बढ़ने के टाइम पे मैं क्यों बेच रहा हूँ, फ़िलहाल तो ये इतना शेयर गिरा है, कंपनी अच्छी है, तो इसको मैं बेचना क्यों है। तो फिर मैंने इसको फिर से 90 का 91 में ख़रीद लिया, चलो यार शेयर को मैं ख़रीद लेता हूँ। फिर मैंने 12 फरवरी को इसको ख़रीद लिया। तो इसके बाद मैंने फिर से मेरी बाइंग चालू हुई 91 पे, ठीक है। तो 91 की बाइंग का फिर प्राइस लो, उसके बाद भी देखो बुरी तरह लो हो गया, और ये 47 का लो बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने फिर से बाई किया था 91 पे, तो यहाँ पर मैंने बाई करने के बाद यहाँ पर फिर से ये 47 का लो, मतलब लगभग लगभग कितना गिरा आप देख लो, वन से अगर 47 होता है, ठीक है, तो लगभग आधा ही होना चाहिए, ठीक, लगभग समझ लो कि आधे के आसपास ही परसेंट गिर गया। मतलब मैंने लिया फिर से एंट्री की, फिर से देखो 48% गिर गया। तो यहाँ पर गलती हमारी नहीं होती। देखो फरवरी के बाद जो कोरोना का टाइम चालू होने वाला था, कोरोना चालू हो रहा था, थोड़ा थोड़ा आ ही रहा था, उसके बाद पूरा शेयर कम्प्लीटली गिर गया। शायद वहाँ से बढ़ सकता था, ये जो मूवमेंट थी शायद पहले ही आ जाती, लेकिन उसके बाद गिर गया ये शेयर। तो गिरा तो 47, मतलब लगभग लगभग मैंने फिर से 48% का लॉस यहाँ पर मेरे को फिर से देखने मिला। मतलब मैंने जो प्रॉफिट लिया, फिर से मैंने कुछ शेयर फिर से लिए, प्रॉफिट के नहीं डाले, पूरा का पूरा नहीं डाला, मैंने कुछ शेयर्स फिर से ले लिए कि यार कंपनी अच्छी है, इसको और भी लेके चल सकते हैं। लॉन्ग टर्म का पहले से सोचा था इसको लॉन्ग टर्म ही करते हैं, ठीक है। तो पहले ऑलरेडी एवरेज करने में बहुत सारा पैसा लग जाता है, तो उसकी वजह से वो पैसा थोड़ा निकाल लेते हैं, प्रॉफिट ले लेते हैं, फिर थोड़े बहुत और शेयर ले लेंगे। तो दो दिन बाद मैंने शेयर, एक दिन बाद शेयर मैंने ले लिए। तो उसके बाद देखो फिर से गिरा तो 47 हो गया, तो मुझे होल्ड करना पड़ा। फिर 47 के बाद भी मैं कंटिन्यू फिर मेरा बाइंग करना चालू किया। तो बाई होते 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 फिर मेरे को एंड में इसको कितने पे बेचना पड़ा, 5 जून 2020 को मेरे को इसको लगभग लगभग 83 पे बेचना पड़ा। तो ये देख लो 83 पे मैंने बेच दिया इसको। लगभग कब बेचा मैंने इसको, 5 जून को। तो 5 जून यहाँ पर ये जो 6 जून का 6 जुलाई दिख रहा है, तो यहाँ पर मैंने जल्दी से जल्दी बेच दिया, ठीक है, क्योंकि प्रॉफिट लेना था और ऑलरेडी ये शेयर ने बहुत दिन दिखाया है, बहुत टाइम से ये गिरा भी था। तो मेन जब इसका बढ़ना टाइम चालू हो गया तो मैंने इसमें इसमें से निकल गया और 83 पे मैं इसको फिर से बेच दिया। तो देखो एक, एक टाइम पे 90 पे लिया, एक टाइम पे 83 पे, लेकिन इसका भी मैं बताना चाहूँगा मैंने इसमें दो बार प्रॉफिट ले लिया है, ठीक है। यही प्रॉफिट ले लेता ये बहुत बड़ा हो जाता, लेकिन इसके बाद मैं मेरा सोच जो था लॉन्ग टर्म का, तो लॉन्ग टर्म की सोच को यहाँ पर गिरना पड़ा। देखो लॉन्ग टर्म वालों को ये दिन देखने भी मिल जाते हैं। 18 से देखो डायरेक्ट 20 तक, मतलब लगभग लगभग डेढ़ डेढ़ साल या दो साल के अंदर शेयर की हालत क्या हो जाती है, कोई अच्छा शेयर भी ख़राब हो जाता है। तो 47 आ गया था। तो यहाँ पर उसके बाद मेरा दो टाइम एंट्री किया इसने, तो ये भी मैं जस्ट ये रिकॉर्ड रख रहा हूँ इस वजह से, और आगे आपको ये बहुत सारी चीज़ें सीखने भी मिलेगी और बहुत आ, सीखोगे इससे और प्रॉफिटेबल ज़रूर बनोगे, ऐसा मुझे लगता है। और ये रियल Experience है और फैक्ट Experience है, ये शायद आपको कोई बताना नहीं चाहेगा, जस्ट आपको ऊपर ऊपर से बताएगा, लेकिन ये चीज़ें रियल है और मेरी लाइफ के एक्सपीरियंस है और इसमें से मैं प्रॉफिटेबल हो चुका हूँ और प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन चुका हूँ, इस वजह से मैं ये आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो जितने लोगों को सीखना है सीख सकते हो, बाकी आपकी मर्ज़ी होती है। तो यहाँ पर देखो सेकंड टाइम भी मैंने प्रॉफिट किया है, तो लगभग लगभग मैंने कितना प्रॉफिट किया ये भी मैं आपको बता देता हूँ। परसेंटेज इंपॉर्टेंट होते हैं, बाकी मनी ना आप आप मुझे देने वाले हो ना मैं आपको मनी वो देने वाला हूँ जो भी प्रॉफिट का है। तो प्रॉफिट से ज़्यादा परसेंटेज कितना गेन कर रहा हूँ और स्ट्रैटेजी कितनी वर्क कर रही वो इम्पोर्टेंट है। क्योंकि देखो मेरे 82 के निकलने के बाद, 83 पे निकलने के बाद भी शेयर आज वो साढ़े पाँच सौ के ऊपर गया था, मतलब फाइव एटी फाइव गया था। तो अगर एटी फाइव मतलब पाँच सौ रुपया बढ़ गया था, अगर मैं रखता तो ये मेरे लिए बहुत बड़ा मल्टी बैगर शेयर हो जाता। तो ये जो चीज़ है कि मैंने नहीं बोला कि यार मैंने कि मल्टी बैगर रिटर्न ले लिए, ये शेयर में मैं रहा, झूठी चीज़ें बोल के ना मुझे फ़ायदा हो रहा है कि ये सच हो रही है क्या बात कि मैंने इधर तक रही, ये सच नहीं है तो मैं बताऊँ क्यों। तो जो सच है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ और ये चैनल पर सच ही बात आएगी, कोई झूठे फेक चीज़ें नहीं बताई जाएगी। तो चीज़ें होती है, उसके बाद ये होता है कोई कोई शेयर बहुत बड़ा मल्टी बैगर बन जाता है, पेशेंस रखना ज़रूरी है। तो मोस्ट ऑफ जो शेयर्स गिरे तो 85% गिरने के बाद भी जिसने रखा होगा आज वो मल्टी बैगर रिटर्न लेता रहेगा, और जो इस पर भी बाई करते गया वो आज मल्टी बैगर। तो ये चीज़ें होती है। लेकिन देखो वहाँ से भी कितना ज़बरदस्त गिर जाता है, तो गिरावट भी होती है शेयर में, हर एक चीज़ होती है, सारी चीज़ें आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा, सब कुछ एक्सेप्ट करके ही चलना पड़ेगा, ठीक है। तो ये शेयर थोड़ा अलग है और इसके बारे में बाकी शेयर में मेरा जब से मैंने लिया तब से गिरता हुआ नज़र आया, लेकिन ये शेयर को मैंने बढ़ते हुए देखा, फिर गिरते हुए देखा और मेरा कंप्लीट लॉस सिक्सटी थ्री था और हाई से ये एटी फाइव परसेंट का लॉस था। और मैंने इसमें दोबारा भी एंट्री की और दोबारा भी एंट्री करने के बाद भी मैं लगभग लगभग कितने परसेंटेज मैंने लिए वो भी यहाँ पर लगभग लगभग सेम ही लिया है मैंने, तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ। तो दोबारा भी एंट्री करने के बाद भी मैंने लगभग उसके बाद 21% का प्रॉफिट लिया। तो पहले 25 का लिया, फिर बाद में 21% का प्रॉफिट लिया। तो इसमें मैंने दो टाइम ट्रेड किया है, तो लगभग लगभग एवरेज निकाला जाए तो दो बार मैंने इसमें प्रॉफिट ले लिया है, ठीक है। तो इस तरीके का इसकी मेरी जर्नी थी और मोस्ट ऑफ यही चीज़ सीखो कि कोई भी शेयर अच्छा या बुरा ये उसके फाइनेंशियल पे डिपेंड होता है, उसके फाइनेंशियल कैसे चल रहे, धंधा कैसा चल रहा है, बिजनेस कैसा चल रहा है, इस पे डिपेंड होता है। और हर एक शेयर के अच्छे और बुरे दिन आते हैं, तो कोई शेयर बहुत ज़बरदस्त गिर जाता है, फिर उसके बाद उठता है, जैसे ये है। फिर उसके बाद बहुत सारे शेयर बहुत बढ़ते हैं फिर बाद में गिर जाता है, ठीक है। अच्छे भी दिन आ जाते हैं। देखो इस तरीके के गिरने के बाद कितनी ज़बरदस्त दिन दिखा है। 47 का शेयर मतलब लगभग देखो 400 का भी भाव पकड़ेंगे तो ये 10 गुना है। तो मतलब ऐसे टाइम पे सही शेयर पकड़ना आना चाहिए और ये चैनल पे यही चीज़ें आपको सिखाना है मुझे और सही चीज़ें सिखाना है। मत वो पढ़ो कि इंट्राडे ट्रेडिंग, ऑप्शन ट्रेडिंग, सारी चीज़ें कर करके मैं ये सारी चीज़ें छोड़ के फिक्स और कंफर्म और डेफिनेट प्रॉफिट के पीछे लगाओ कि ये प्रॉफिट मुझे ज़रूर मिलेगा ही मिलेगा और इससे डेफिनेटली प्रॉफिट मिलता ही मिलता है, ठीक है। क्योंकि कोई यहाँ पर गारंटी नहीं है कि हमेशा प्रॉफिट ही होगा, लॉस भी होते बहुत लोगों को, लेकिन स्विंग एक गारंटी देता है कि यहाँ पे आपको प्रॉफिट होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, क्योंकि आपको स्विंग में ख़रीदते जाना पड़ता है, कोई गिरावट पे ख़रीदना रहता है, हर एक गिरावट पे ख़रीदना होता है, जिससे आपको शेयर आगे जाके अच्छा खासा प्रॉफिट दे देता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपके बहुत काम आ सकती है और इसीलिए आपको ये चैनल को जस्ट सब्सक्राइब करके रखना है और सब्सक्राइब करने में घाटा नहीं हो रहा है, आपको नॉलेज बढ़ रहा है, तो सब्सक्राइब करने में कोई कंजूसी मत करो। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और जेन्युइन इन्फॉर्मेशन और जेन्युइन डेटा यहाँ पर आएगा आपको। और आगे मैंने बहुत सारे शेयर्स बताए जो मेरे खुद के portfolio के हैं, स्टॉक टॉक में मैंने बताए, वो भी चाह के आप चेक कर सकते हो और उसमें भी प्रॉफिट आने वाले दिनों में आने वाला है, क्योंकि वॉर की वजह से बहुत सारे शेयर्स गिरे हुए, portfolio गिरे हुए, बहुत लोगों के गिरे होंगे, बट अच्छे दिन फिर से आ जाएंगे। देखो जिस तरीके के इसके साथ हुआ वैसे ही बहुत सारे कंपनीज़ के साथ, बहुत सारे शेयर्स के साथ होगा, ज़रूर देखने मिलेगा। ये चीज़ें पॉजिटिविटी लाती है, तो इसी तरीके से देखो वीडियोस, पॉजिटिव रहो और ऐसे मल्टीबैगर रिटर्न्स भी आपको वो शेयर से मिलेंगे जो शेयर्स गिरे होंगे, ठीक है। तो फिलहाल वीडियो अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करो, कमेंट करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.